Hello, so mobile computing की वीडियो लेक्चर सीरीज़ में आज हम देखने वाले हैं इंटरफेरेंस के बारे में। सो, इंटरफेरेंस होती क्या है? सो, इंटरफेरेंस कई तरीके की हो सकती है, जैसे कि आपकी जो कॉल है उसमें कोई डिस्टर्बेंस आ रही है। डिस्टर्बेंस जैसे कि बैकग्राउंड में कोई नॉइस आ रही है तो वो भी एक इंटरफेरेंस होता है। Then एक इंटरफेरेंस हो सकता है जिसमें कि कॉल मिस हो रही है, या फिर जिसको हम बोलते हैं मिस कॉल हो रही है। मिस कॉल मतलब आपने कॉल करी किसी दूसरे पर्सन को जिससे आप बात करना चाहते हो, कॉल आपकी नहीं कनेक्ट हो पाई, या फिर कॉल आपकी चल रही थी बीच में डिस्कनेक्शन हो गया। तो ऐसी कोई सी भी प्रॉब्लम जो कि आती है जब आप कॉल कर रहे हो या कम्युनिकेशन कर रहे हो एक मोबाइल से दूसरे मोबाइल में, उसको हम बोलते हैं इंटरफेरेंस। ठीक है, अब इंटरफेरेंस के सोर्सेज क्या क्या हैं? अब देखो बेसिकली इंटरफेरेंस होता क्यों है, अगर हम इस चीज़ को समझने की कोशिश करें पहले तो हम उसके सोर्सेज को भी ईजिली आइडेंटिफाई कर पाएंगे। अब बेसिकली होता क्या है, जो पूरा आपका कवरेज एरिया है वो किस में डिवाइडेड होता है, डिफरेंट डिफरेंट सेल्स के अंदर। सो let us से ये हमारा कवरेज एरिया है जो हेक्सागोनल शेप के सेल्स के अंदर डिवाइडेड है। ओके, अब इसमें होता क्या है कि जो आपके मोबाइल्स हैं, जैसे कि कुछ मोबाइल यहाँ पे ऑपरेट कर रहे होंगे, कुछ मोबाइल्स इसमें ऑपरेट कर रहे होंगे, कुछ मोबाइल्स यहाँ पे ऑपरेट कर रहे होंगे एंड सो ऑन। मतलब कि हर सेल के अंदर कुछ कुछ मोबाइल्स आपके ऑपरेट कर रहे हैं। तो ये जो कम्युनिकेशन हो रहा है, suppose due to some frequency ये कम्युनिकेशन हो रहा है, यहाँ पे भी कुछ कम्युनिकेशन हो रहा है, तो अगर आपका जो फ्रिक्वेंसी बैंड है वो मैच कर जाए, मतलब इस, इस पर्टिकुलर सेल का मोबाइल और इस पर्टिकुलर सेल का मोबाइल, या फिर इस पर्टिकुलर सेल का मोबाइल, इस पर्टिकुलर सेल का मोबाइल, अगर एक ही कम्युनिकेशन चैनल के ऊपर बात कर रहे हैं तो डिस्टर्बेंस या इंटरफेरेंस होने के चांसेस हो सकते हैं। तो सोर्सेज क्या-क्या हो गए? Uh, due to another mobile in same cell, due to another mobile in the same cell, उसी सेल में एक और मोबाइल फ़ोन है जो उस पर कम्युनिकेशन कर रहे हैं, तो उसके कारण भी इंटरफेरेंस हो सकती है। Second, uh, ongoing call in the neighbouring cell, ongoing call in neighbouring cell. Basically अगर आप इंटरफेरेंस को देखो ना तो ये इसका मतलब क्या है, जो सिग्नल आपके जा रहे हैं ना, अगर मैं ये कहता हूँ एक मोबाइल ये है मेरे पास, एक मोबाइल ये है मेरे पास, तो ये जो सिग्नल जा रहे हैं अगर इनका आपस में क्रॉस कनेक्शन हो गया तो हम इंटरफेरेंस कह सकते हैं कि अच्छा ठीक है, इसके कारण मेरा इंटरफेरेंस हो सकता है। इसलिए ही तो हम क्या कहते हैं कि हर सेल की जो फ्रिक्वेंसी है जिस पे वो सेल ऑपरेट कर रहेगा वो डिफरेंट होनी चाहिए। बट फिर भी कुछ कारण से हम क्या कहते हैं, फ्रिक्वेंसी को रीयूज़ करते हैं, मतलब कि एडजेसेंट सेल्स में नहीं करेंगे बट कुछ सेल्स के अंदर फ्रिक्वेंसी रीयूज़ होती है, अब उनके कारण भी इंटरफेरेंस हो सकता है। So ongoing call in a neighbouring cell, so इसके कारण भी इंटरफेरेंस हो सकता है। And third is, uh, when a different base station, a different base station operates on same frequency, operates on same frequency. और चैनल की कैपेसिटी को बढ़ाने के लिए हम क्या करते हैं, हम फ्रीक्वेंसी रीयूज़ का कॉन्सेप्ट करते हैं ना। फ्रीक्वेंसी रीयूज़ में क्या होगा, ये वाला सेल लेट अस से ये ऑपरेट कर रहा था फ्रीक्वेंसी एफ वन पे, तो ये वाला सेल तो नहीं कर सकता एफ वन पे, एडजेसेंट है, ये भी नहीं कर सकता, बट हाँ ये वाला सेल एडजेसेंट नहीं है तो ये भी हो सकता है एफ वन पे ऑपरेट करे। तो जब इसका बेस स्टेशन एफ वन पे ऑपरेट कर रहा है और इसका भी बेस स्टेशन एफ वन पे ऑपरेट कर रहा है, तो हो सकता है कि कुछ आपकी इंटरफेरेंस हो जाए इसके कारण भी। तो ये तीन इंटरफेरेंस के हमारे सोर्सेज हैं। Okay, now we will look type of channels on which interference is present. कौन कौन से डिफरेंट चैनल्स हैं जिस पे इंटरफेरेंस होती है और उनसे होता क्या है। तो बेसिकली दो डिफरेंट टाइप के होते हैं, एक होता है वॉइस चैनल और एक होता है control channel. Okay, so voice channel पे होने से क्या होता है, सो वॉइस चैनल पे होने से क्रॉस टॉक होती है। मतलब कहते हैं ना कि आप अपने फ्रेंड से बात कर रहे हो सपोज, और बीच में आपको किसी और की आवाज़ सुनाई दे रही है, तो वो बेसिकली एक इंटरफेरेंस है जो वॉइस चैनल के ऊपर होती है। ठीक है, सो इसमें होता क्या है, जो सब्सक्राइबर है ना उसको बैकग्राउंड में कुछ नॉइजेज सुनाई देती हैं, या फिर आप ये कह लो एक मोबाइल ये है, एक मोबाइल ये है, इन दोनों के बीच में कम्युनिकेशन हो रहा है कुछ। ओके, अब यहाँ पे कुछ एक अनवांटेड कम्युनिकेशन भी हो गया, कुछ एक अनवांटेड कम्युनिकेशन भी हो गया। सो ये जो येलो लाइन से मैं ड्रॉ कर रहा हूँ, दिस इज अनवांटेड और अनडिजायर्ड कम्युनिकेशन। और ये जो अनडिजायर्ड कम्युनिकेशन हो रहा है इसके कारण क्या होता है, बैकग्राउंड के अंदर कुछ नॉइसेज सुनाई देती हैं। सो बैकग्राउंड नॉइज बेसिकली जो क्रॉस टॉक है उसी की हम इसमें बात कर रहे हैं। तो ये तो होता है वॉइस चैनल के अंदर। अब Control Channel पे क्या होता है, Control Channel पे इंटरफेरेंस का मतलब है कि जो आपका कंट्रोल हो रहा है ना पूरा मोबाइल का, ये जो मोबाइल की कॉलिंग का कंट्रोल हो रहा है, वहाँ पे कुछ प्रॉब्लम आ गई है, वहाँ पे कुछ प्रॉब्लम आ गई। तो वहाँ पे प्रॉब्लम आने से क्या होता है, मिस्ड और ब्लॉक्ड कॉल्स, मतलब आपका कनेक्शन ही नहीं लगेगा, आपकी कॉल ही नहीं लगेगी, आपकी अगर कॉल लग रही है तो बीच में टर्मिनेट हो जाएगी। तो वो सारी प्रॉब्लम्स किसके कारण होती हैं, जब Control Channel के ऊपर आपका इंटरफेरेंस होता है। और ये जो इंटरफेरेंस है एज ऑफ होल, जो इंटरफेरेंस है पूरा, ये आपकी चैनल की कैपेसिटी को रिड्यूस करता है basically. So it is the main reason channel capacity is reduced due to interference. So channel capacity is reduced due to interference. Okay, so this is the basic idea of interference. Now we will see two different types of interference, Co-Channel interference and the other is Adjacent channel interface. So एक एक करके देखते हैं दोनों को, Co-Channel Interference और Adjacent Cell Interference को। तो सबसे पहले हम देखेंगे Co-Channel Interference को। Okay, so what is the meaning of this Co-Channel Interference? तो उसको समझने से पहले आपको ये समझना पड़ेगा कि यार ये Co-Channel होता क्या है, किसको हम Co-Channel बोलेंगे, ठीक है। सो, डायग्राम से ही समझते हैं। सपोज ये हमारा रीजन ऑफ कवरेज है, एरिया ऑफ कवरेज है। अब इस एरिया ऑफ कवरेज को हमने सेल्स के अंदर डिवाइड कर रखा है। ओके, अब एक चीज़ मुझे बताओ यहाँ पे, अगर ये वाला चैनल जो कि मैं कह रहा हूँ चैनल सी वन है, if this is operating on some frequency let us say F one, तो ये वाला चैनल भी एफ वन पे नहीं कर सकता, ये भी नहीं कर सकता, ये भी नहीं कर सकता, है ना। तो लेट अस से हमारा ये वाला चैनल, इसको मैं नाम दे देता हूँ सी फोर, फॉर एग्जाम्पल मैं ऐसे नाम दे रहा हूँ, ये हमारा एफ वन के अंदर ऑपरेट कर सकता है, है ना। तो ये जो चीज़ हुई, ये जो चीज़ हुई कि जिसमें दो चैनल सेम फ्रिक्वेंसी के अंदर ऑपरेट कर रहे हैं, इसको हम क्या बोलते हैं, फ्रिक्वेंसी रीयूज़, है ना। सो फ्रिक्वेंसी का रीयूज़ हो रहा है इन चैनल्स के अंदर, और ऐसे चैनल जो सेम फ्रिक्वेंसी को यूज़ करते हैं in a given area of coverage, उसको हम बोलते हैं Co-Channel. उसको हम क्या बोलते हैं, Co-Channel. सो Co-Channel क्या होता है? Co-Channel, Co-Channel cells are those cells that uses the same frequency, जो सेम फ्रिक्वेंसी को यूज़ करते हैं in a given coverage area, in a given coverage area. तो जैसे कि इस पर्टिकुलर एग्जांपल के अंदर, इस पर्टिकुलर एग्जांपल के अंदर मैं कह सकता हूँ since C one and C four, C one and C four are using same frequency F one, that is the reason हम कह सकते हैं C one and C four are co-channels. तो इंटरफेरेंस जब ऐसे चैनलों से होती है जो Co-Channel हैं, जब इंटरफेरेंस ऐसे चैनल से होती है जो Co-Channel है, उसको बोला जाता है Co-Channel Interference, ठीक है। सो उसको क्या बोला जाता है, Co-Channel Interference. अब इसमें देखो इंटरफेरेंस बेसिकली हो क्यों रही है, इसमें जो इंटरफेरेंस है वो इसलिए हो रही है because the, जो ट्रांसमीटर है, रेडियो ट्रांसमीटर है, वो सेम फ्रिक्वेंसी के ऊपर काम कर रहा है। So it happens because the radio transmitter is operating on same frequency. Radio transmitter is operating on same frequency.
तो यही रीज़न है जिसके कारण इंटरफेरेंस होती है, जिसको बोला जाता है Co-Channel इंटरफेरेंस, जब वो Co-Channel सेल्स के कारण होती है। ओके, सो अब इसके कुछ रीजंस हैं। एक तो रीज़न यही हो गया, सबसे बड़ा रीज़न जो होता है Co-Channel इंटरफेरेंस का कि सेम फ्रिक्वेंसी के ऊपर काम कर रहा है। अब इसके कुछ और रीजंस भी हो सकते हैं। Let us see those reasons जो हो सकते हैं कि जिसके कारण Co-Channel इंटरफेरेंस हो। तो सबसे पहला तो क्या है, बैड वेदर कंडीशन। अगर वेदर की कंडीशन ठीक नहीं है तब भी आपका Co-Channel में इंटरफेरेंस हो सकता है, एक दूसरे के जो सिग्नल्स हैं वो एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप हो सकते हैं, ठीक है। Then second is, second is poor frequency planning, कि फ्रिक्वेंसी की प्लानिंग बेहद बेकार तरीके से की गई थी, फ्रिक्वेंसी का जो डिस्ट्रीब्यूशन था उसकी जो प्लानिंग थी वो बहुत बेकार तरीके से की गई थी, तब भी आपका Co-Channel इंटरफेरेंस हो सकता है। Okay, so this is the basic idea of Co-Channel interference. Now we will see, uh, about adjacent interfe-, interference. So the next is adjacent interference. अब एडजेसेंट इंटरफेरेंस क्या होता है? So adjacent interference is caused to the signal which are adjacent in frequency to the desired signal. देखो अभी जो हमारा इंटरफेरेंस हमने देखा था Co-Channel में, वो किसके कारण हो रहा था? अगर मैं इस तरह से पूरा एक डायग्राम बना के बताऊं आपको, तो वो थोड़े से दूर के दो चैनल्स थे जो कि सेम फ्रिक्वेंसी को यूज़ कर रहे थे, उनके कारण हो रहा था। बट जो एडजेसेंट इंटरफेरेंस है वो किसके कारण हो रही है? जो सेल्स आपके या जो बेस स्टेशन आपके एडजेसेंट है, जैसे कि अगर इस सेल यानी सी वन और सी टू, अगर इन दो सेल्स के कारण इंटरफेरेंस होती है तो उसको हम बोलते हैं एडजेसेंट इंटरफेरेंस। फ्रिक्वेंसी अलग है, दोनों की यूज जो फ्रिक्वेंसी है वो अलग है, बट अगर इसके कारण भी इंटरफेरेंस हो रहा है तो उसका बोला जाता है एडजेसेंट इंटरफेरेंस। अब बेसिकली देखो ये होती क्यों है, किस तरीके से होती है, तो इसका देखो सिंपल सा क्या है कि अगर एक मोबाइल फ़ोन है, if there is a mobile and there are two cells, cell C one and cell C two, तो दो सेल है हमारे पास और एक मोबाइल है। अब मोबाइल आपका जो है वो ट्रांसमिट कर रहा है, अब ट्रांसमिट कर रहा है बट वो ट्रांसमिट कर रहा है किसके लिए? It is transmitting for C one. वो सी वन सेल के लिए ट्रांसमिट कर रहा है, सी वन से कम्युनिकेशन बनाना चाहता है। तो होता क्या है कि since they are operating on different frequencies, that is true, but इसका जो ट्रांसरिसीवर होगा, इसका जो रेडियो ट्रांसरिसीवर होगा, वो कई बार दूसरे सिग्नल्स को भी पकड़ लेता है, कैच कर लेता है। तो ये जो सिग्नल आ रहा है ना यहाँ से, इसको भी ये कैच कर लेगा। तो ऐसे इंटरफेरेंस को बोलते हैं हम एडजेसेंट इंटरफेरेंस।
अब इसका कारण क्या है? अब आप कहोगे कि सर ठीक है फ्रिक्वेंसी तो अलग अलग है, तो क्यों क्यों, क्यों उसने उसको कैच कर लिया? तो इसका जो सबसे बड़ा कारण है, किसके कारण ये होता है, that is poor filtering, that is due to poor filtering. ठीक है, so it can be minimised. और मैं पहले लिख देता हूँ why this happens is due to poor filtering. Poor filtering का मतलब क्या हुआ भाई, सब बेस स्टेशंस के आगे फिल्टर्स लगे होते हैं एक तरह से, पास फिल्टर्स लगे होते हैं एक तरह से, कि ठीक है ये जो फ्रिक्वेंसी का सिग्नल आया अगर इस फिल्टर से पास करेगा तो ही इस तक जाएगा। तो अगर ये फिल्टर्स इतने अच्छे नहीं लगे हुए और ये अनडिज़ायर्ड सिग्नल अगर इसको पास कर गया और इस वाले बेस स्टेशन में आ गया तो आपका एडजेसेंट इंटरफेरेंस हो जाएगा। तो इसको हम मिनिमाइज़ किस तरीके से कर सकते हैं, how we can minimize this type of interference. So it can be minimized by, let me write, it can be minimized किस तरीके से, बाय डूइंग प्रॉपर फिल्टरिंग। अगर फिल्टरिंग अच्छे से होगी तो हम इसको मिनिमाइज कर सकते हैं by doing proper filtering and by doing proper channel assignments also. भाई दो बिल्कुल नेबरिंग सेल्स को ऐसे चैनल नहीं देने चाहिए जो एक दूसरे पे ओवरलैप कर जाएं। अगर एक दूसरे पे ओवरलैप कर रहे हैं, चाहे बहुत थोड़े भी कर रहे हैं, तब भी आपका प्रॉब्लम हो सकता है। ठीक है, तो कहने का मतलब ये है कि जब सी वन और सी टू हैं ये, इनका जो फ्रिक्वेंसी है that should be such that कि उसमें आपका ओवरलैपिंग ना हो, या जो आप कह सकते हो कि जो सेपरेशन है वो अच्छा होना चाहिए। So good separation in frequency should be there, good separation in frequency. Frequency बिल्कुल भी ऐसा नहीं होना चाहिए कि ऑलमोस्ट सेम रेंज की हो, तो इस तरीके से नहीं होना चाहिए। ठीक है, तो इसके कारण हम uh, इनके इन फैक्टर्स को यूज़ करके हम एडजेसेंट इंटरफेरेंस को रिमूव कर सकते हैं, थोड़े हद तक हम उसे कम कर सकते हैं। So this is the basic idea of interference. Okay, so that's all for this particular video. So if you have liked the video, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। So like, share and subscribe. So thank you for watching the video. Thank you.